जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। <clears throat> हम लोग CTET Paper 2 के लिए मैथ का जो सीरीज चलाए हैं उसमें TRIANGLE का चैप्टर कर, कर रहे थे, जिसमें से हम लोगों ने दो वीडियो कर ली है। ठीक है, आज हम ये थर्ड वीडियो लाए हैं और इसमें कुछ कॉन्सेप्ट देखेंगे और कुछ पीवाईक्यू क्वेश्चन है उन्हें सॉल्व करेंगे। ठीक है, अगर अभी तक आप लोगों ने पिछली वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले उसको देख लीजिए, क्योंकि कुछ क्वेश्चन जो मैं सॉल्व करूंगा उसके कॉन्सेप्ट मैंने पिछली वीडियो में बता रखे हैं। ठीक है, तो आ जाइए आज हम लोग इस वाली वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, इस वीडियो में हमने क्या देखना है, एक आप इसमें सेंटर ऑफ TRIANGLE की बात करेंगे, जहां से क्वेश्चंस बनते हैं, थ्योरी बेस्ड भी क्वेश्चन बनते हैं और क्वेश्चन न्यूमेरिकल बेस्ड भी बनते हैं। ठीक है, तो देखिए सेंटर ऑफ TRIANGLE दो तरह के सेंटर होते हैं। एक सेंटर होता है जिसे हम सरकम सेंटर बोलते हैं, जिसकी हिंदी होती है परिकेंद्र, और दूसरा होता है हमारा इन सेंटर, जिसे हम अंतः केंद्र बोलते हैं। ठीक है ना, तो हम दोनों को डिटेल में डिस्कस करते हैं और कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उस पर भी बात करते हैं। ठीक है, तो देखिए सरकम सेंटर कैसे बनता है, इन से जो परिकेंद्र है वो कैसे बनता है। देखिए, आप लोगों ने स्कूल टाइम में पढ़ा होगा कि किसी लाइन को परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करना, जैसे कोई लाइन है इसको परपेंडिकुलर बाइसेक्ट कैसे करते थे, तो जो हमारे पास प्रकार होता था उसकी हेल्प से क्या करते थे, मोर देन हाफ डिस्टेंस यहाँ ले लेते थे, मोर देन हाफ नीचे ले लेते थे, और यहाँ पे नोक रख के फिर मोर देन हाफ यहाँ पे और यहाँ पे इस तरह से कट कर लेते थे। तो ये जो परपेंडिकुलर बनता था ये हम बोलते थे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब कि ये 90 डिग्री भी बनाता था और ये डिस्टेंस आपस में इक्वल भी होती थी। ठीक है, तो इसमें ये कैसे बनता है परिकेंद्र, TRIANGLE के जो साइड, जैसे ये TRIANGLE ले लिया हमने ए बी सी, ये एक हमारा TRIANGLE है, तो इसके तीनों साइड से, जैसे ये साइड है इस पे एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ये ड्रॉ कर दिया हमने, यहाँ पे देखिए 90 डिग्री बना रहा है, और इस तरह से इस वाली साइड पे भी एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर दिया। ठीक है, और तीसरी साइड पे भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर दिया। तो ये तीनों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां जिस पॉइंट पे मीट करते हैं, जैसे इसको मान लिया हमने ओ पॉइंट, तो इसी को बोला जाता है परिकेंद्र। इस TRIBHUJ का परिकेंद्र क्या हो गया, ओ हो गया। ठीक है ना, तो कैसे निकलता है, पर साइड के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर से परिकेंद्र मिलता है। ठीक है ना, अच्छा, अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज पे ध्यान दे लेते हैं हम लोग, क्या क्या प्रॉपर्टीज है। जैसे प्रॉपर्टी पहली क्या है कि देखिए, तो हमने बताया ये जो परिकेंद्र है ओ, ये यहाँ जैसे ये वर्टेक्स है या शीर्ष बोलते हैं TRIBHUJ का, इस शीर्ष से ओ के बीच की जो डिस्टेंस होगी, मान लो ये एक्स है, ठीक है ना, तो वही डिस्टेंस बी वाले शीर्ष से भी होगी और वही डिस्टेंस सी वाले। कहने का मतलब है कि परिकेंद्र से तीनों वर्टेक्स की जो दूरी होती है वो समान होती है। ठीक है ना। अच्छा, एक पॉइंट इसमें और नोट कर लो, इसी समान दूरी को अगर हम रेडियस मान लें तो इससे परिवृत्त परिवृत्त जो है ड्रॉ किया जा सकता है। ठीक है ना, तो ये बात याद रखना कि इसको सेंटर, परिकेंद्र को सेंटर मान करके हम लोग परिवृत्त ड्रा कर सकते हैं। ठीक है ना, ये हो गया।
अब देखिए अलग अलग टाइप के TRIANGLE में इसकी पोजीशन जो होती है वो अलग अलग होती है। जैसे देखा <clears throat> ये हमारा किस टाइप का TRIANGLE था, एक्यूट एंगल TRIANGLE, मतलब न्यून कोण TRIBHUJ था। तो इसका सेंटर कहाँ मिला हमें, परिकेंद्र कहाँ मिला, TRIBHUJ के अंदर ही मिला है, इनसाइड, ठीक है। तो ये देखिए कई बार थ्योरी में पूछा जाता है। तो ये रहा हमारा सेकंड पॉइंट कि न्यून कोण TRIBHUJ में TRIBHUJ के अंदर बनता है परिकेंद्र। परिकेंद्र कहाँ मिला हमें, अंदर मिला। वहीं अगर हम अधिक कोण TRIBHUJ की बात करें, सपोज ये अधिक कोण TRIBHUJ एक मैं बना देता हूँ, अभी उसके परिकेंद्र की बात कर लेते हैं। ये रहा है एक हमारा अधिक कोण TRIBHUJ, ठीक है। अब इसका परिकेंद्र कैसे मिलेगा, इस वाली साइड पे परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है, इस पे भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर और इस वाली साइड पे भी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो यहाँ आके कट किए तो इसका जो परिकेंद्र बना या सरकम सेंटर बना, सरकम सेंटर वो कहाँ बना है, TRIBHUJ के बाहर बना है। तो ये यही कह रहे हैं कि अधिक कोण TRIBHUJ अगर है, ये अधिक कोण TRIBHUJ हो गए। अधिक कोण TRIBHUJ हमने बताया है कि कैसे बनते हैं, एक एंगल जो होता है मोर देन 90 डिग्री होता है। तो अधिक कोण TRIBHUJ का परिवृत्त जो परिकेंद्र होता है या सरकम सेंटर होता है वो कहाँ पे होता है, TRIBHUJ के बाहर होता है, ठीक है ना। तो ये पॉइंट याद रखना। अगला कह रहा है कि समकोण अगर TRIBHUJ है तो में जो कर्ण होता है उसके बीच में परिकेंद्र होता है। मतलब अगर ये राइट एंगल TRIANGLE है, ये हमने एक बना दिया right angle triangle A B C, यहाँ पे एक 90 डिग्री है। तो अब अगर हम इनके परपेंडिकुलर ड्रॉ करें बाइसेक्टर, तो यहाँ से एक यहाँ ड्रॉ किया, एक यहाँ पे ड्रॉ किया और इसका तो यहीं रहेगा। तो ये जो ये हाइपोटेनियस है ना, हाइपोटेनियस के मिड पॉइंट पे होता है, ठीक है ना। क्या होता है, समकोण TRIBHUJ में कर्ण के मध्य बिंदु पर क्या पाया जाता है, हमारा परिकेंद्र पाया जाता है, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखना। अगला पॉइंट क्या कह रहा है, इस, इसको केंद्र मानकर परिवृत्त बनाया जा सकता है। ये बात मैंने बता दिया कि इसको परिवृत्त कैसे बनता है, एक्स सेंटर बोलते हैं इसे, एक्स सर्कल बोलते हैं, ये इसे सेंटर मान करके, ठीक है। I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा परिकेंद्र का, ठीक है। अभी हम दूसरा सेंटर जो इसका होता है अंतः केंद्र जिसको बोलते हैं या फिर इन सेंटर कहते हैं, वो कैसे बनता है, परि, परिवृत्त कैसे बना, साइड के जो भुजाएं हैं उनके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर से बना है। वहीं पे अगर हम इन सेंटर की बात करें तो ये कोणों के बाइसेक्टर से बनता है। जैसे ये TRIBHUJ है, इसके तीन कोण हो गए, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ठीक है ना। अगर हम इस TRIBHUJ के इन कोणों के बाइसेक्टर को ड्रॉ करें, एक बाइसेक्टर यहाँ ड्रॉ कर दिया, एक बाइसेक्टर यहाँ ड्रॉ कर दिया, एक बाइसेक्टर यहाँ ड्रॉ कर दिया। बाइसेक्टर का मतलब ये वाला एंगल इसके इक्वल, ये इसके इक्वल, ये वाला इसके इक्वल, तो ये जहां पे मिलते हैं इस पॉइंट को बोला जाता है अंतः केंद्र या इन सेंटर, इन सेंटर। ये हो गया, ठीक है ना।
यहाँ तक बात समझ गई। अच्छा, जैसे उसमें था कि परिवृत्त से परिवृत्त से शीर्ष के बीच की दूरी समान थी, वैसे ही इसमें है कि अंतः केंद्र से, उसमें परिकेंद्र से शीर्षों के बीच की दूरी समान थी, इसमें अंतः केंद्र से भुजाओं के बीच की दूरी समान हो। जैसे अगर ये रहा आर डिस्टेंस है तो ये भी आर डिस्टेंस पे होगा और ये भी आर डिस्टेंस पे होगा। ये लंबवत दूरी की बात हो रही है, कहीं और पे नहीं लेना है। परपेंडिकुलरली डिस्टेंस जो होगा वो क्या होते हैं, सेम होते हैं लंबवत दूरी, ठीक है। तो इससे एक चीज हम ये बना सकते हैं कि इसको अगर हम रेडियस मान लें, ये जो लंबवत दूरी है इसको रेडियस मान लें, तो TRIBHUJ के अंदर अंदर हम एक सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए यहाँ से एक सर्कल बनाया जा सकता है, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा इन सर्कल। तो इन सर्कल के क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन सर्कल किसकी हेल्प से बनता है, तो इन सर्कल हमारा अंतः केंद्र मीन्स कि इन सेंटर की हेल्प से बनता है। और एक्स सेंटर या बाह्य वृत्त TRIBHUJ का कैसे बनता है, तो वो एक्स सेंटर से उससे बनता है, परिकेंद्र से बनता है, ठीक है ना। अब इसमें और क्या क्या चीजें हैं, ये देखो मैंने बता ही दिया कि ये कोणों के समद्विभाजक से बनते हैं, ये ठीक है। दूसरा अंतः केंद्र से सभी, ये क्या होता है, सभी भुजाओं की दूरी समान होती है जो आर, ये भी हमने बता दिया। ये सभी पर, अच्छा देखिए एक चीज का ध्यान रखिए, TRIBHUJ का कोई सा भी टाइप हो, चाहे एक्यूट एंगल TRIANGLE हो मतलब न्यून कोण TRIBHUJ हो, या फिर चाहे ऑब्ट्यूस एंगल TRIANGLE हो अधिक कोण TRIBHUJ हो, या फिर समकोण TRIBHUJ हो, ये तीनों कंडीशन में इन सेंटर TRIBHUJ के अंदर ही बनेगा, ठीक है ना। चाहे इस तरह से TRIBHUJ ड्रॉ हो तो भी इन सेंटर यहीं आएगा, अंदर ही कहीं आएगा, ठीक है। ये देखिए, और चाहे राइट एंगल TRIANGLE हो, ये 90 डिग्री है, तब भी ये अंदर ही आएगा इन सेंटर, ठीक है। तीनों कंडीशन में इन सेंटर कहाँ होता है, अंदर ही होता है। तो आप कंपेयर कर सकते हैं, एक्स सेंटर आपका ये परिवृत्त हो गया, परिकेंद्र हो गया और अंतः केंद्र, दोनों में कंपैरिजन भी कर सकते हैं। यहाँ से थ्योरी वाले क्वेश्चन बनते हैं तो आप सॉल्व कर सकते हैं। आ जाइए अपने अगले टॉपिक पे आ जाते हैं। अच्छा, लास्ट वीडियो में मैंने ये चीज़ें डिस्कस करी थी कि समद्विभाजक समद्विभाजक से बनने वाला जो कोण होता है उस उसकी वैल्यू क्या होती है, उसके लिए दो फार्मूले थे। जैसे एक TRIBHUJ मान लो ये ए, ये बी, ये सी, एक TRIBHUJ है, इसका बाइसेक्टर बी डी हो गया, यहाँ से एक बाइसेक्ट करके ये बी डी लाइन ड्रॉ कर दिया, एंगल सी को बाइसेक्ट करके सी डी लाइन ड्रॉ कर दिया हमने, ठीक है ना। बाइसेक्ट का मतलब आप समझ गए कि दो इक्वल एंगल में डिवाइड करके। तो इस एंगल डी को निकालने का एक डायरेक्ट फार्मूला होता है, एंगल डी जो होता है 90 प्लस जो बचा हुआ एंगल ए है उसको दो से डिवाइड कर दो, तो ये डी का फार्मूला आ जाता है, ठीक है ना। उसी तरीके से बाह्य कोण, अगर ये जो ये वाले एंगल है इनके बाइसेक्टर से एंगल डी पॉइंट मिल रहा है तो इसका फार्मूला क्या होता है, देखिए जैसे ये बी एंगल है, एक्सेंट ये एक्सटीरियर एंगल, एंगल था, इसको बाइसेक्ट करके यहाँ पे मिला दिया बी डी, और इसका बाइसेक्ट सी एंगल सी का बाइसेक्टर सी डी हो गया, ठीक है। तो ये एंगल डी क्या होगा, जो एंगल डी होगा इसका फार्मूला होता है 90 माइनस ए बाई टू, बचे हुए एंगल का 90 माइनस ए बाई टू। अभी इस पे एक क्वेश्चन कर लेते हैं एक एक, तो आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आ जाइए इसके क्वेश्चन से देख लेते हैं थोड़े से।
देखिए क्या कह रहा है, जैसे ये क्वेश्चन है हमारे पास, इसमें हमें एक TRIBHUJ दे रखा है जिसका एंगल ए की वैल्यू हंड्रेड दे रखी है और बोल रहा है कि बी का बाइसेक्टर बी डी है, एंगल सी का बाइसेक्टर सी डी है, ठीक है ना। तो ये एंगल डी की वैल्यू हमसे पूछा है। तो हमने बताया अगर ये TRIBHUJ के अंदर बन रहे हैं बाइसेक्टर, ठीक है, तो फार्मूला होता है 90 प्लस रिमेनिंग एंगल का बाई टू। तो इसको रख के सॉल्व कर दीजिए एंगल डी, तो 90 में प्लस कर दीजिए 100 डिवाइडेड बाई टू, इसे सॉल्व कीजिए, ये 50 आ गया, तो ये कितना हो जाएगा नौ पाँच चौदह, तो 140 डिग्री आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये एंगल डी की वैल्यू कितनी हो गई, 140 डिग्री। अब यही चीज अगर क्वेश्चन ये कहता कि ये TRIBHUJ है, इसके एक्सटीरियर एंगल जो एंगल बी है ये और ये एंगल सी है, इसके बाहर बाहर वाले एंगल के बाइसेक्टर से एक ये डी पॉइंट में मिल रहे हैं, तो ये एंगल कितना होगा। तो इसके लिए फार्मूला मैंने बताया कि ये बाइसेक्टर अगर बाहर की तरफ है तो क्या करते हैं, 90 में से घटा देते हैं इसके आधे को जो रिमेनिंग एंगल है, तो ए बाई टू। तो इसको सॉल्व कर लीजिए, 90 माइनस ए की वैल्यू कितनी दे रखी है 100, इसको डिवाइड कर दीजिए दो से, इसको कट कीजिए, 50 बार में गया, तो अब आप 90 में से 50 चला जाता है तो कितना आता है 40 डिग्री, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। I hope ये वाला कॉन्सेप्ट भी आपको क्लियर हो गया होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई सा भी एग्जाम देंगे, इवन अदर एग्जाम में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, ठीक है। आ जाइए अपने कुछ और क्वेश्चंस कर लेते हैं, जैसे एक ये क्वेश्चन है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये पी वाई क्यू क्वेश्चन लिए हैं मैंने कुछ। देखिए इसमें क्या कह रहा है कि एक TRIBHUJ ए बी सी, ठीक है, हमने एक TRIBHUJ ए बी सी बना लिया, ठीक है, ये मैंने पहले ही सॉल्व कर लिया था, कई बार पेन जो है सही नहीं चलता तो आप लोग बहुत ध्यान से देखते जाओ, ठीक है ना। एक TRIBHUJ ए बी सी में एंगल ए हंड्रेड डिग्री दे रखा है, ये एंगल पूरा ए जो है ये हंड्रेड डिग्री दे रखा है, ठीक है। फिर कह रहा है कि ए डी परपेंड, ये जो साइन होता है उल्टा टी वाला साइन होता है, ये परपेंडिकुलर का साइन होता है। कह रहा है ए डी परपेंडिकुलर है बी सी पे, तो ये बी सी लाइन है, इस पे एक परपेंडिकुलर हमने ए डी ड्रॉ कर दिया, ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ तक कर लिया बी सी ए डी। अब क्या कह रहा है, ए डी कोण एक को समद्विभाजित करता है, तो ये जो ए डी लाइन है ए वाले एंगल को समद्विभाजित करेगा, मतलब 100 का एंगल था तो इसे 50-50 में बना दिया, ये देखो 50-50 का हो गया, ठीक है, समद्विभाजित करता है। तो एंगल बी का मान पूछा हमसे, इस what is the value of angle B, ये एंगल बी की वैल्यू क्या होगी, तो आप बता दीजिए क्या होगी। एक तो देखिए ये परपेंडिकुलर था तो ये 90 डिग्री होगा, ठीक है ना। तो इस वाले TRIANGLE में आ जाओ, इन TRIANGLE या TRIBHUJ ए बी डी में, ए बी डी में, TRIBHUJ ए बी डी में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाइए, तो 90 plus 50, 90 plus 50 plus angle B, angle B is equal to 180 होएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से एंगल बी निकाल लीजिए, तो कितना हो जाएगा, नौ पाँच चौदह, एक सौ चालीस, तो एक सौ अस्सी में से एक सौ चालीस जो है आप माइनस कर दीजिए, एक सौ चालीस माइनस कर दीजिए, कितना आ जाएगा, तो एक अस्सी में से चालीस गया तो चालीस, ये फोर्टी डिग्री आपका एंगल आ जाएगा। तो ऑप्शन चेक कर लीजिए, ये रहा सी ऑप्शन, ये फोर्टी डिग्री आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आप कर लिए। आ जाइए एक आधी और पी वाई क्यू हम सॉल्व कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ये देखिए क्या कह रहा है कि इस इस टाइप के क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है कि in triangle A B C in अच्छा is an isosceles triangle in which B A is equal to B C and angle A B C is equal to 40 degree, side A C is extended to a point D, a point D, measure of angle B A D. अच्छा देखिए सिंपल सा कह रहा है कि ए बी सी एक समद्विबाहु TRIBHUJ है। चलो हमने ये ए बी सी एक समद्विबाहु TRIBHUJ ये बना दिया, ठीक है ना। समद्विबाहु TRIBHUJ का मतलब है इसकी दो भुजाएं बराबर है, तो हमने बता दिया कि ए बी जो है ये वाली साइड ए सी साइड के बराबर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे क्या कह रहा है समद्विबाहु जिसमें ए बी और बी सी इसने बराबर दे रखा है <clears throat> 40 degree, ये ये वाला एंगल इसने दे रखा है 40 degree, angle A B C, A B C इसकी वैल्यू कितनी है 40 डिग्री है, ठीक है। अब क्या कह रहा है भुजा ए सी, ये हमारी ए सी साइड है, इसको इसको और आगे बढ़ा के ले जाने को कह रहा है डी पॉइंट तक लेके आगे हम लोग डी पॉइंट तक, तो एक ये एक्सटीरियर एंगल बनेगा बाह्य कोण, ठीक है ना, कोई बात नहीं है। तो ए सी डी तक बढ़ाया गया है, तो एंगल बी सी डी पूछा है, कहाँ पे बन रहा है बी सी डी, ये वाला एंगल पूछ रहा है हमसे। ये देखिए ये वाला यहाँ पे जो एंगल बन रहा है बी सी डी, इसकी वैल्यू हमसे पूछ रहा है। तो अच्छा चलिए अब एक बात बताइए, बी सी डी हमसे पूछा गया है ना। अब देखिए इस वाले TRIANGLE की अगर हम बात करें जो समद्विबाहु TRIBHUJ है, यहाँ पे अलग से बना लेते हैं ए बी सी, इसने ये वाला एंगल 40 दे रखा है, 40 दे रखा है और हमसे बोला है कि ए बी ये वाली साइड और ए सी ये बराबर है, ठीक है ना, यही दोनों साइडें बताया है ना बराबर। एक सेकंड थोड़ा सा देख लेते हैं, B A is equal to B C कहाँ है, B A is equal to B C, sorry ये वाली साइड नहीं दे रखा है इसने बराबर, इसको रब कीजिए हाँ हाँ यहाँ से, तो B A equal to B C ये वाली साइड इक्वल दे रखा है ये, ठीक है ना। यहाँ पे मैं फिर से बता देता हूँ आप लोगों को, यहाँ पे ठीक है ए बी और बी सी बराबर, तो ये साइड बराबर है, ठीक है ना। तो अच्छा मुझे एक बात बताओ, हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि इक्वल साइड्स के अपोजिट एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो अगर ये साइड और ये दोनों इक्वल हैं तो इनके अपोजिट एंगल भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है। अगर ये फोर्टी है, ठीक है ना, ये फोर्टी दे रखा है, और एक सेकंड, ठीक है अपोजिट एंगल ये वाला मान लिया हमने एक्स है, ठीक है, और इस वाले ए बी के अपोजिट एक्स, तो बी सी के भी अपोजिट ये भी एक्स ही होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये प्रॉपर्टी होती है कि अपोजिट इक्वल साइड्स के अपोजिट एंगल आर इक्वल, ठीक है। अच्छा अब इसमें उसी तरीके से इसमें आ जाओ, इसको अगर हमने एक्स लेट किया हुआ है तो ये भी क्या होगा, एक्स होगा, ठीक। तो इन TRIANGLE ए बी सी में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाइए तो तीनों का सम कितना आना चाहिए, 180 डिग्री आना चाहिए, ठीक है। आ जाइए इसको सॉल्व करते हैं, तो 40 और plus x plus x two x is equal to one eighty degree angle sum property से, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, टू एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसको इधर भेज दीजिए, ये आ जाएगा एक सौ अस्सी माइनस चालीस, तो एक सौ चालीस आ गया, और इसको दो से अगर हम x की वैल्यू निकालें तो कितनी आ जाएगी, दो से ये काट करो तो सेवेंटी डिग्री, ठीक है ना। तो ये हमें पता चल गया कितना है, सेवेंटी डिग्री हो गया, ठीक। अब मुझे ये बताओ, अभी हमने पिछले कॉन्सेप्ट में ये सीखा था कि जो एक्सटीरियर एंगल ये होता है ये पास वाले को छोड़ करके सुदूर दो अंतः कोणों के योग के बराबर होता है। तो ये वाला एंगल किसके हो जाएगा जो हमसे पूछा गया है, तो सत्तर और चालीस, ठीक है ना, एक सौ दस, ठीक है ना। तो ये वाला एंगल हमारा आ जाएगा सात और चालीस, इसके सम मतलब सत्तर प्लस चालीस, ये एक सौ दस डिग्री आ जाएगा, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये कहीं से गलत लगा हुआ है, ठीक। तो I hope ये क्वेश्चन भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। आ जाइए, एक आधी क्वेश्चन और है उनको भी हम सॉल्व कर लेते हैं। अच्छा, ये क्वेश्चन तो मैंने करा दिए, आगे के क्वेश्चन हमने करा लिए हैं, ठीक है। अगर बाकी कोई, अब I hope काफ़ी सारे क्वेश्चन हमने अलग-अलग टाइप के कर लिए हैं, और भी कोई क्वेश्चन बचते हैं तो उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे। और एक सिमिलरिटी वाला TRIANGLE में जो सिमिलर या कंग्रुएंसी वाला टॉपिक बच रहा है उसको डिस्कस करना है, ठीक है। और उसके बाद TRIANGLE का चैप्टर खत्म हो जाएगा, इसके बाद हम लोग एक साइंस का चैप्टर लेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग यहीं तक रखते हैं। Okay, thank you so much, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।